So guys welcome back to micro classes. हमारी ccsu और एमएसयू की b.ed 2nd year की क्लासेस चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है gyan bhasha व pathyacharya। आज का हमारा क्वेश्चन है speaking skill, जिसे हम maukhik Kaushal कह देते हैं, maukhik abhivyakti Kaushal कह देते हैं। तो इसका क्या अर्थ होता है, कितने प्रकार का होता है ये, इसके विकास की कौन-कौन सी विधियां होती हैं, हमारा उद्देश्य क्या रहता है इसका विकास करने का। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉन्ग में भी आ जाता है, शॉर्ट में भी आ जाता है। ज़्यादातर शॉर्ट में आता है, लॉन्ग में कम आता है, बता देना चाहता हूं मैं आपको। तब maukhik abhivyakti Kaushal, maukhik Kaushal जिसे हम speaking skill बोलते हैं। देखो कहीं कहीं यहाँ पर यह भी लिखा हुआ मिलता है आपको कि वाचन कौशल, वाचन कौशल को भी हम speaking skill बोल देते हैं, किसी किसी किताब में ये लिखा रहता है, लेकिन आपको वो नहीं मानना है क्योंकि आप आगे TET, C TET, UP TET कोई से में भी जाएंगे तो वाचन कौशल का मतलब रीडिंग स्किल होता है और maukhik Kaushal का मतलब होता है speaking skill. तो बाद में आपको कन्फ्यूजन होगी और यहाँ पर भी कन्फ्यूजन ही बनी रहेगी। तो कन्फ्यूजन दूर कर लेना अपनी, वाचन कौशल रीडिंग स्किल, maukhik Kaushal speaking skill. तो देखो speaking skill क्या होता है, सही तरह से अपनी बात को बोलकर दूसरों को बताने की क्षमता speaking skill होती है। आम भाषा में तो हम ये मानते हैं कि आप कुछ बोल रहे हैं तो वो speaking skill है, आपकी speaking skill है, लेकिन नहीं, बोलने का मतलब क्या होता है यहाँ पर स्किल का, कि आप सही तरह से बोल रहे हैं, सही प्रकार शब्दों का प्रयोग करके, शब्दों में उचित गैप लेकर सही प्रकार बोल रहे हैं, इस तरह से बोल रहे हैं कि दूसरे आपकी भावनाओं को, विचारों को सही तरह से समझ ले, तो वो आपका होता है speaking skill. तो जैसे हमारे वक्ता, अगर आजकल वक्ता की बात की जाए तो चुनाव का टाइम है, तो मोदी जी से अच्छा वक्ता कौन होगा। नेता चाहे कैसे भी हों, सबके अपने विचार हो सकते हैं, देश को तरक्की की ओर ले जा रहे हैं या पतन की ओर ले जा रहे हैं, उसके बारे में भी अपने आपके सबके अपने विचार हो सकते हैं। लेकिन एक बात कहनी पड़ेगी, वक्ता अच्छे हैं, वक्ता अच्छे हैं। तो अब बात कर लेते हैं अपने maukhik abhivyakti Kaushal की। भाषा के चार प्रमुख कौशल होते हैं, श्रवण कौशल, maukhik abhivyakti Kaushal, पठन कौशल तथा लेखन कौशल। इनमें से maukhik abhivyakti Kaushal एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाषाई कौशल है। यह छात्रों को अभिव्यक्ति के अवसर प्रदान करता है, मतलब खुद को व्यक्त करने के अवसर प्रदान करता है। मौखिक शब्द की अगर हम बात करें तो मौखिक शब्द मुख धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है बोलने से। अभिव्यक्ति शब्द का क्या अर्थ होता है, खुद को व्यक्त करने से होता है। अतः जब कोई व्यक्ति बोलकर, मुंह से कुछ बोलकर दूसरों के सामने खुद को व्यक्त करता है या अपने विचारों को व्यक्त करता है, उस प्रक्रिया को हम मौखिक अभिव्यक्ति कह देते हैं। मतलब बोलकर खुद को व्यक्त कर रहे हैं, maukhik abhivyakti।
सामान्यतः हम प्राय मौखिक अभिव्यक्ति का अर्थ केवल अपनी बात को बोलकर बताने मात्र से लेते हैं कि हम अपनी बात को बोलकर दूसरों को बता रहे हैं तो हमारी मौखिक अभिव्यक्ति हो गई, लेकिन ऐसा नहीं होता, जबकि यह सिर्फ इसका संकुचित अर्थ होता है। व्यापक रूप में मौखिक अभिव्यक्ति का अर्थ अपनी बात को भावों के अनुसार ठीक प्रकार से कहने, विचारों में स्पष्टता, विचारों में क्रमबद्धता, विचारों में स्वाभाविकता आदि से होता है, जिससे सुनने वाला वक्ता की बात को ठीक प्रकार समझ सके। देखो, आम भाषा में हम कह देते हैं कि हम बच्चों के मौखिक कौशल का विकास कर रहे हैं, तो बोलना तो उन पे पहले से ही आता है, तो हम मौखिक कौशल का विकास कैसे करेंगे, यहाँ पर यह शब्द उठता है। तो मौखिक कौशल का विकास करने से मतलब होता है हम उन्हें ठीक प्रकार बोलना सिखा रहे हैं, विचारों में स्वाभाविकता ला रहे हैं, विचारों में क्रमबद्धता ला रहे हैं, मतलब बोलने में उन्हें और बेहतर कर रहे हैं, जिससे दूसरे उनकी बात को अच्छे से समझ ले। अतः अपनी बात को स्पष्ट रूप से बोलकर दूसरों के समक्ष प्रस्तुत करने की कला मौखिक अभिव्यक्ति कहलाती है। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं मौखिक अभिव्यक्ति के प्रकार, मतलब बोलने के कितने प्रकार होते हैं, कितने प्रकार के तरह से आप बोल सकते हैं। देखो, दो प्रकार की मौखिक अभिव्यक्ति होती है, एक तो इंटरेक्टिव, एक नॉन इंटरेक्टिव। मतलब एक पारस्परिक होता है, एक अपारस्परिक होता है, परस्पर व अपरस्पर। देखो, पहला तो होता है हमारा परस्पर मौखिक अभिव्यक्ति। इसमें क्या होता है, जब हम दूसरे के सामने कुछ बोलते हैं, अपनी बात को बताते हैं, तो दूसरा उसे सुनता है, वह भी हमें कुछ कह सकता है और हमें उसे सुनना पड़ेगा। परस्पर, परस्पर का मतलब हुआ कुछ मैं बोलूँगा आप सुनेंगे, कुछ आप बोलेंगे मैं सुनूंगा। ये तो हो गया परस्पर मौखिक अभिव्यक्ति। जैसे दोस्तों की बातचीत होती है, आप फोन पर बात कर लेते हैं तो दोनों बोलते हैं, दोनों सुनते हैं। एक होता है अपरस्पर मौखिक अभिव्यक्ति, जिसमें जो बोल रहा है उसे सुन रहे हैं, तो सुनने वाले उसे बीच में रोक ना सके और अपनी बात कह ना सके। जैसे हमारा रेडियो पर, रेडियो पर जो बोल रहा है वो मौखिक अभिव्यक्ति कर रहा है, बोलकर अपनी बात को बता रहा है, लेकिन सुनने वाले इसे टोक नहीं सकते, बीच में रोक नहीं सकते, अपनी बात इस तक पहुंचा नहीं सकते जब तक कोई स्पेशल माध्यम न हो, सीधा सीधा सा तो नहीं टोक सकते। तो ये क्या हुआ, अपरस्पर मौखिक अभिव्यक्ति हुआ। और परस्पर मौखिक अभिव्यक्ति क्या होता है, जिसमें सुनने वाला बोलने वाले को बीच में टोक दे और अपनी बात उसके सामने रख दे, तो ये होता है परस्पर मौखिक अभिव्यक्ति। जो सेमिनार है, सेमिनार में आपका कोई प्रिंसिपल वगैरह लेक्चर लेता है किसी स्पेशल इवेंट में, आप बैठकर सुनते हैं, आप वहाँ पर उसे नहीं टोक सकते, जो है बोल रहा है आपको सुनना ही पड़ता है। तो रेडियो टीवी ये कुछ उदाहरण है अपरस्पर मौखिक अभिव्यक्ति के। अब मौखिक अभिव्यक्ति कौशल के विकास करने के क्या उद्देश्य होते हैं, हमारे क्या ऑब्जेक्टिव होते हैं, हम बच्चों के इस कौशल का विकास क्यों करना चाहते हैं। बच्चे अपने भावों व विचारों को दूसरों के सामने प्रकट करने की योग्यताओं को विकसित करना, तो बच्चों में इस योग्यता को बनाना कि मैं अपने भावों और विचारों को दूसरों के सामने रख सके। बच्चे के संदर्भ व स्थिति, बच्चे संदर्भ व स्थिति के अनुसार अपनी बात को कह सके, उन्हें इस योग्य बनाना। छात्रों के उच्चारण को शुद्ध करना, स्वर गति, बोलने की गति, स्वर वगैरह को अच्छा करना उनके।
बोलने में लोकोक्तियाँ, मुहावरों आदि का प्रयोग करना सिखाना उन्हें, बोलते समय विराम चिन्हों का ध्यान रखना सिखाना, छात्रों को इस योग्य बनाना कि वे अपने अनुभव के अनुसार कोई रचनात्मक बात कह सके, सिर्फ सुना सुनाया ही ना बोले, अपने अकॉर्डिंग भी कोई क्रिएटिव बात दूसरों के सामने रख सके। अब नेक्स्ट है हमारा, अगर हम मौखिक अभिव्यक्ति कौशल का विकास करना चाहते हैं तो उसके क्या-क्या मेथड हो सकते हैं। सबसे पहला तो सस्वर वाचन विधि। हम बच्चों को बुक दे सकते हैं और कह सकते हैं आप इसे जोर जोर से बोलते हुए पढ़िए, तो बच्चे एक बुक लेंगे तो जोर जोर से बोलेंगे तो बोलने के कौशल का उनका विकास होगा। वार्तालाप, कन्वर्सेशन, बच्चों से कह सकते हैं आप बातचीत करिए। ग्रुप डिस्कशन भी यहीं पर आ जाता है। विवाद कह सकते हैं आप, आप विवाद वो कीजिए, डिबेट कीजिए, बातचीत कीजिए, डिस्कशन कीजिए, या किसी टॉपिक पर आप डिबेट कीजिए, वाद विवाद कीजिए, तो ये भी आपको यहीं पर आ जाता है। प्रश्नोत्तर विधि, टीचर क्या कर सकता है, बच्चों से क्वेश्चन पूछ सकता है अलग-अलग, तो बच्चे उसका जवाब देंगे, उससे क्या होगा, बच्चों के बोलने वाले कौशल का विकास होगा। चित्र वर्णन विधि, हम अपने कॉलेज में, स्कूल में सामने दीवार पर एक कोई चित्र टांग सकते हैं और बच्चों से कह सकते हैं कि इस चित्र को वर्णित कीजिए। एक एक बच्चा खड़ा होगा, अपने अकॉर्डिंग उस चित्र को वर्णित करेगा, उस चित्र का वर्णन करेगा, तो इससे बच्चों के मौखिक कौशल का विकास होगा। नाटक मंचन, नाटक मंचन का मतलब होता है ड्रामा, प्ले, स्किट। कॉलेज में आपके ड्रामा होता है ना 26 जनवरी 15 अगस्त को, तो वही आप अपनी क्लासरूम में कोई ड्रामा कंडक्ट करा सकते हैं 4-5 बच्चों को लेकर, तो वे आपस में बातचीत करेंगे, उससे क्या होगा, उनके बोलने वाले कौशल का विकास होगा। तभी आज की हमारी आज की क्लास थी। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने b.ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। b.ed की सभी सब्जेक्ट की इसी तरह से डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.